जानवरों के मास की अवई तसकरी करते आईशर वाहन सहीद एक आरोपी को गिरफतार किया गया पुलिस ने किस परिसर में इस कारवाई को अंजाम दिया देखते हैं इस खबर में बलारपूर में अवई धरूपसी पशों का मास से लंगना ले जाते हुए बलारपूर पुलिस ने एक वाहन सहीद 18 लाख रूपे का माल जबत कर एक आरोपी को गिरफतार किया है बलारपूर पुलिस ने गुपत सुषना के आधार पर मुक्य रोड पर कोरक्षन बाट के पास जाल बिछा कर जब एक आईशर वाहन तेज गती से आ रही थी उस वाहन को रोप कर तलाशी लेने पर वाहन में प्लास्टिक से ढखा हुआ जानवरों का मास मिला उक्तवाहन क पंच नामा किया गया जिसमें लगवग आठ लाख रुपे मुल्य का मास बरामद हुआ साधिय आईशर वाहन क्रमांक में चालिस एके 48-73 की कीमत 10 लाख रुपे लगाई गई इस प्रकार पुल्स सामान की कीमत 18 लाख रुपे लगा कर वाहन जब्त किया है बहान चालक फरार हुआ तथाए कारोपी मुहमद इम्रान, मुहमद इरशाद, उम्रतीस, निवासी कोईला, ताल, कामठी, जीला, नागपुर को गिरफतार करने में पुलिस को सफलता मिली है वलाख पुर पुलिस ने मामला पंजी बद्दकर कारवाई की है उक्तकारवाई पुलिस अधिक्षक मुमका सुदर्शन अपर, पुलिस अधिक्षक रेना चन्बंदू, इनके मार्गदर्शन में पुलिस नेरिक्षक आसिफ राजा शेक के कुशल नेत्रुत्व में सायक पुलिस नेरिक्षक दिपक कांक्रीडवार, पुलिस उपनेरिक्षक विक्की लोगंडे, उपनेरिक्षक भासकर पुंदावार, ASI गजानन डोई फोडे, हेड कॉंस्टेबल, रन विजै सीह ठाकुर, वाशिष्ट रंगारी, शेखर माधनकर, लखनजाधो, गनेश थूर से आदी पुलिस टीम ने की है, CTV के लिए प्रतिनेथी क्रिशना कुमार की रिपोर्ट